आप किसी वी वक्त को बरबाद मत कीजी यूँकि बितावा कल आपके दिमाग में हो और आने वाला कल तुम्हारे हाथों में इसलिए समय का कद्र करते हुए अपनी कारी की सुरुवात करें इस चीथी आपको सफलता जरूर मिलेगे अगर जीवान में आपको सफलता को प्राप्त करना आए तुम्हारे दिमाग में यार डाल लिजे कि दोलत से ज़्यादा किमती समय होता है क्योंकि समय का आप सही से उक्योग करके दोलत प्राप्त कर सकते हैं लेकिन दोलत को उख्योग करके आप बिता हो वक्त प्राप्त नहीं कर सकते। महान साइंटिस्ट आइस्टाइन ने भी क्या खुब कार। अक्सर अकेलापन से वही गुजारता है, जो जिन्दगी में सही समय पर सही चुनता है। तो ताकतवर हो नहीं होता जो सरी समझबूत होता है, जबकि ताकतवर हो होता है जो अपने सोच समझबूत होता है। क्योंकि अपना सरीर को स्वस्ट करने में उतना वक्त नहीं लगता है, जितना वक्त अपनी सोच को स्वस्ट करने में लगता है। से लिए आप सही समय पर सही मार्क पर चले दिश्ची थे आपको सक्सेस मिलेगी, संगर्स हमारे जीवन का वो हिस्सा होता, जो हर किसी की बस की बात नहीं होती, और जो संगर्स करने जानता है वो असफल से कभी नहीं डरता, क्योंकि जो संगर्स में टिकता है वह है इत्यास किसी को इंप्रेस करने की कोशिस में अपना जीवन बरबाद मत करो, बस अपने आपको बेहतर करने की कोशिस करो, क्योंकि भविस में लोग आपसे ये कभी नहीं पूछेंगे, कि तुम कौन हो, बलकि लोग ये पूछेंगे कि तुम्हारे पास क्या है, तुम बस हार मत मान अहे दुनिया तुम्हारी खिलाफ हो या किसमत फिर देखना एक दिन तारिक भी तुम्हारी होगी और तुम्हारे हिसाब से ही माहुल चलेगा वक्त पलक जपड़ते ही पलट सकता है तिसले किसी के साथ उतना ही गलत करना इतना तुम सहन कर सरते हो क्योंकि ये वक्त का पहिया है चलता जाएगा और अच्छा हो या बुरा समय सबका आएगा इंदगी में अपनी तुनना किसी और से कभी नहीं करनी चाहिए क्योंकि सुरज और चांज दोनों ही चमकते हैं मगर अपने अपने समय पढ़े आज दुग कर मेहनत करो अपने सपनों के लिए क्योंकि कल जब उभरोगे तो सबसे अलग ही निखरोगे इसलिए कहा जाता है मेहनत जब जिद उठान लती है जिल पाने की तब किसी की तानों से कोई फरक ने पड़ता और ना ही फिक्र होती है जमाने की मेहनती लोगों का हमें हमेशाब कदर करनी चाहिए क्योंकि इंडिया कितनों भी डिजिटल क्यों न बन जाए लेकिन रोटी गुगल से डाउनलोड नहीं किया जा सकता वो तो किसान की मेहनत से ही मिलती है वियो के अंत में सिर्फ इतना करना चाहूंगा कि जीवन में ऐसी स दोच रखिए जो खोया उसका गम नहीं पर जो पाया हुआ किसी से कम नहीं तो नहीं यह हुआ एक ख़ाब और जो है हुआ लाजावाब है खार एक सबक है जो खुद को सुदाने का मौका देती है इसलिए असफल होने से कभी ना घबराएं क्योंकि असफलता के बाद में सबक्राइब करते हैं अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मपुर्जाख भर्जे और आपको दिखाए एक सई जिसा सुंते रहें मौटिवेस्टनल एकमार थाइंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो जैहिंद बंदमात्राप्राइब